हमारी चैनल ग्यान विशेश को सब्सक्राइब करो और सबसे पहले वीडियो देखने के लिए बेल आइकन दबाएए दोस्तों आज हम एक जड़ी बोटी पट्टुवा की पहचान करेंगे और इसके पाइदे के बारे में बात करेंगे यह वर्षा रुत में लगबग सारे पारत वर्ष में उत्पन होता है और एक खपतवार के रुप में पाया जाता है इसके पत्र पांच सेंटीमेटर लंबे और लगबग डाई सेंटीमेटर चोड़े होते हैं इसे पीले रंग के पुस्प लगते हैं और दो से डाई इंचलम भी फली लगती हैं इसे सुक्स्मत्रिकोन आकरवाले काले रंग के अने की बीच होते हैं इसका पुस्प काल एवं फल काल लगबग जूलाई से निवंबर तक होता है इसका संस्कृत नाम पट्ट साक है जबकि हिंदी में पटवा, पटवा, पाट और पटुये का साक कहा जाता है गुजराती में इसको मोटी छूँच कहते हैं और इसका तेलुग नाम परिटा है उडिया में चोटो, मराठे में मोटी चोचे और तमिल में पेरांटी कहते हैं इस पोधे का अंगरिजी नाम इंडियन जुट और नालटा जुट है इसका विज्यानिक नाम कॉंकोरस, ओलिटोरियस है दोस्तो पड़वा का बोधा सितल प्रकृतिका होता है यह मदूर, सीत, पिजल और कप पित सामक होता है दोस्तो इसका साख बहुत ही समदूर और स्वादिष्ट बनता है ग्रामिन क्षत्रों में सदियों से इसका साख बना कर काया जाता है यह सरिर में बटी हुई कर्म को दूर करता है इसके साख का नित्य सेवन करने से सरीर में बड़ा हुआ पित का समन होता है और कप निकल जाता है। यह पोदा चवर में भी बहुत ही लापकरी होता है। इसके पंचाग को पानी में उबाल कर काड़ा बना कर पिने से और इसका साख बना कर खाने से जवर्ज सूट जाता इसके पंचाग का काड़ा बनाकर सेवन करने से पेट की क्रूमी नस्ट होती है। इसकी पत्यों का रोजाना साख बनाकर खाने से रक्तपित का समन होता है और क्रूमी नस्ट होती है तथा कुष्ट रुप में बहुत ही फायदा होता है। दोस्तो इसके बीचों को 7-10 क्राम की मात्रा में पाने के साथ सेवन करने से पेट साप हो जाता है। दोस्तों इसके ताजी पत्रों का रस निकाल कर पिने से या इसके पत्रों का काड़ा बना कर सेवन करने से पेशाब खुल कर आता है और पेशाब से बंदी कही बीमारिया दूर होती है। इसके काड़े का रोजाना सेवन करने से सरे में कमजोरी मिठती है बल बढ़ता है और ज्वर चुट जाता है। यह पेट के कई रोगों में बहुत ही लापकारी होता है। इसके पत्रों का क्वात बनाकर 10-20 मिली की मात्रा में रोजाना पिने से आमासाई मजबुत बनता है। इसका रोजाना सेवन करने से कुछी दिनों में अर्षप मिट जाता है। इसके अलावा अगर आमा साय में कोई वरण हो जाता है तो इसका क्वात 10-20 मिलकी मातरा में सिवन करने से वरण बर जाता है और बहुत भाइदा होता है दोस्तु यह चर्म रोगों में भी बहुत ही लाबकारी होता है पटवा के पत्तों को पीछ कर प्रभावित स्थानों पर लगाने से या इसके कलक का सिवन करने से तोचा के रोगों का समन होता है दोस्तु यह कुष्ट रोग में भी बहुत ही लाबकारी है पटवा के साथ नि करें शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें मिलते हैं अगली वीडियो में फिर एक नई चानकार के साथ